आज मैं गर्मियों की सबसे स्पेशल रेसिपी आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, जिसका नाम है कुल्फ़ी। homed kulfi बना के तैयार करेंगे घर पे इजी तरीके से। ज़्यादा हमें कोई तामझाम नहीं करनी है, ना कोई बाहर से सामान लाना है। कुल्फ़ी बनाएंगे बिल्कुल मार्केट की तरह और स्वाद इसका बहुत ही लाजवाब होगा। तो चलिए फिर इसे बना लेते हैं। नमस्ते दोस्तों, मैं आरती, मेरे यूट्यूब चैनल banao machao में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड, अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए बनाते हैं बहुत ही टेस्टी कुल्फ़ी।
तो कुल्फ़ी बनाने के लिए पहले हमने एक भारी तले की कढ़ाई ली है और कढ़ाई में हम डालेंगे हाफ़ लीटर दूध। तो दूध हमें ज़्यादा नहीं लेना है, बस हाफ़ लीटर दूध में ही हम कुल्फ़ी बना के तैयार करेंगे। दूध आप कोई भी ले सकते हैं, जैसे फुल क्रीम हो गया, गाय का भी ले सकते हैं, टोन मिल्क भी ले सकते हैं। जो आपके पास अवेलेबल है दूध उसी को लेके आप बनाइए, बाहर से कोई चीज़ लाने की ज़रूरत नहीं है। आधे लीटर दूध को डाल देते हैं कढ़ाई में और इसे हमें कंटिन्यू चलाते रहना है ताकि ये थोड़ा सा गाढ़ा हो जाए। जब इसकी क्वांटिटी थोड़ी आधी हो जाएगी तो हमें एक बाउल में थोड़ा सा आधा कप के करीब ठंडा दूध निकाल लिए हैं और इसमें मैं एक चम्मच भर के कस्टर्ड पाउडर डाल देंगे। ऐसे हम घोल लेंगे। ठंडा दूध में इसलिए घोल रहे हैं कि ताकि इसमें कोई लम्स ना पड़े और बिल्कुल अच्छे से हमने इसका घोल बना के तैयार कर लिया। देखिए, अब चलते हैं दूसरे स्टेप पे।
तो मैं आपको स्टेप बाय ही समझा रही हूँ कि कुल्फ़ी हम घर पे कैसे इजीली बना सकते हैं। बाहर से ना खरीद के हम घर पे बनाएंगे, लेकिन बाहर से भी टेस्ट इसका बहुत ही अच्छा आएगा। तो उसके लिए हमने 10 करीबन काजू ले लिए हैं, एक चम्मच हमने पिस्ता लिया है और 4 हमने इलायची ले लिए हैं और इनको हम डाल देते हैं मिक्सी के जार में और इनका हमें पाउडर बना लेना है। ड्राई फ्रूट आप चाहे तो डाल सकते हैं और बगैर ड्राई फ्रूट का भी बना सकते हैं। तो हमने छोटी जार ले ली है और इसमें हम डाल देते हैं। फ्लेवर के लिए आप इलायची पाउडर की जगह आप इसमें वनीला एसेंस जो पसंद करते हैं उसे भी आप डाल सकते हैं। और इसमें मैं 2 चम्मच चीनी डाल देती हूँ ताकि इसका पाउडर बनाना ईजिली हो जाए। तो पाउडर जल्दी से बन जाएंगे चीनी जब हम डालेंगे तो। और देखिए देखिए हमने बहुत अच्छे से इसका पाउडर बना लिया है, बहुत ही अच्छा सा ये पीस गए हैं। तो ये हमारा बिल्कुल अच्छे से ड्राई फ्रूट का पाउडर बन के तैयार हो गया, देख सकते हैं बिल्कुल बारीक हो गए हैं। अभी जैसे कि दूध में हमारा बिल्कुल अच्छे से उबाल आ गया है, दूध की क्वांटिटी थोड़ी कम हो गई है और मलाई भी देख सकते हैं आप, इसमें मलाई जमने लगी है। इस वक्त जो हमने ड्राई फ्रूट को पीस के रखा था उसे हम इसमें डाल देते हैं और 1-2 मिनट इसे हम और पका लेंगे। ड्राई फ्रूट जो होता है थोड़ा सा उसे पका लेंगे और जो हमने काजू को पीस के डाला है इससे हमारा जो दूध है थोड़ा गाढ़ा भी हो जाएगा। और जो कि हमने दूध डाला ही है इसमें, तो उससे हमारे जो कुल्फ़ी होगी बहुत ही मावे का भी टेस्ट देगी और जैसे कि हमने ड्राई फ्रूट डाला उसका भी टेस्ट आएगा। इसमें हम मीठे के हिसाब से चीनी डालेंगे। इसमें मैं 5 से 6 चम्मच चीनी डालूंगी। चीनी आप कम ज़्यादा कर सकते हैं अपने पसंद के हिसाब से। तो टोटल हमने इसमें 6 चम्मच चीनी डाला है और चीनी को भी डाल के हम ड्राई फ्रूट के साथ ही पका लेंगे। तो कुछ देर हम इसे करीबन पका लेंगे तो ये गाढ़ा भी हो जाएगा दूध हमारा और अच्छे से घुल मिल जाएंगे चीनी के साथ। दूध में जो साइड साइड मलाई लगी रहती है उसे हम इस तरह से खरोंचते जाएंगे और जो इस तरह से खोजते जाएंगे, इसमें जो मलाई आएगी वो खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। और इस तरह से हम घर पे homed kulfi बना के तैयार कर सकते हैं। बड़े तो बड़े, बच्चे भी खा के खुश हो जाएंगे। और मेहमान भी जब भी आए तो आप इसे बना के रखिए और झटपट से उन्हें खिला सकते हैं। बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होती है, मार्केट से भी अच्छी बनती है घर पे ये कुल्फ़ी। बस इस तरह से हम दूध को बिल्कुल अच्छे से पका लिए हैं ड्राई फ्रूट चीनी डाल के। अभी जो हमने कस्टर्ड पाउडर को घोल के रखा था उसे थोड़ा चला लेंगे और इसमें हम डालेंगे। डाल के इसे हम पाँच मिनट पकाना है कस्टर्ड पाउडर के साथ। हमें ज़्यादा इसका कोई गाढ़ा सा घोल नहीं बना के तैयार करना है, लेकिन इसे हम पाँच मिनट पकाएंगे कस्टर्ड पाउडर के साथ तो बिल्कुल अच्छे से ये गाढ़ा हो जाएंगे। और इसे हमें कंटिन्यू चलाना है क्योंकि हमने इसमें कस्टर्ड पाउडर डाला है, जिसकी वजह से दूध बहुत जल्दी गाढ़ा हो जाता है। अगर हम छोड़ देंगे तो एक जगह थके से हो जाएंगे, गांठें बन जाएंगी। तो इसे हमें कंटिन्यू चलाते रहना है। ये कुल्फ़ी बहुत ही टेस्टी लगती है। तो एक बार आप मेरे बताए हुए तरीके से एक बार ट्राई कीजिएगा। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और दूध हमारा गाढ़ा हो गया, देखिए स्पैचुले पे बिल्कुल कोटिंग हो रही है। इसी तरह का हमें दूध चाहिए। अभी मैं गैस को बंद कर देती हूँ और दूध को ठंडा होने के लिए रख देते हैं ताकि ये बिल्कुल अच्छे से ठंडा हो जाए। बीच बीच में हम दूध को चलाते रहेंगे ताकि ये जल्दी से ठंडा हो जाए। तो फ्रेंड, नारियल की कुल्फ़ी कैसे बनाई जाती है उसकी भी रेसिपी मैंने आप लोगों के साथ शेयर कर रखी है, आप जाके चैनल पर देख सकते हैं। और जो दूध हमारा था बिल्कुल अच्छे से ठंडा हो गया है और ये कुछ गाढ़ा भी हो गया है, देख सकते हैं। अभी मैं जिसमें हमने ड्राई फ्रूट को पीस के रखा था उसी जार को ले लिया है और जो हमने दूध पका के रखा है उसमें हम जार में डाल देते हैं और इसे हमें ग्राइंड करना है। ग्राइंड करने के बाद जब हम इसकी कुल्फ़ी बनाएंगे तो कुल्फ़ी जो बिल्कुल स्मूथ बनेगी और खाने में तो टेस्टी लगेगी ही। जो इनके दाने हैं वो दाने बिल्कुल पीस जाएंगे। और इस तरह से हमने उसे पीस लिया और इस तरह से हमने कुल्फ़ी के ये मोल्ड लिए हैं जिसमें हम जमा के अपनी कुल्फ़ी को तैयार करेंगे। जैसे कि हमारा पीस गया है बिल्कुल अच्छे से जो हमने दूध बना के रखा था और उन्हें हम इसमें मोल्ड में इस तरह से भर देंगे। आप इस तरह की आइसक्रीम मोल्ड में भी भर सकते हैं या फिर कोई कप में भी बना सकते हैं, गिलास में भी इसे जमा सकते हैं। तो गिलास में हम कैसे जमाएं, पेपर कप में कैसे बनाएं, वो हमने आपके साथ शेयर कर रखी है नारियल के कुल्फ़ी के साथ। और इस तरह से हमने चार पाँच छः लिए हैं, इन्हें हम बिल्कुल अच्छे से फिल कर दिए हैं और इनका हम ढक्कन लगा देंगे। ढक्कन लगाने के बाद हमें इनके छः से सात घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे ताकि ये बिल्कुल अच्छे से सेट हो जाए। एक ढक्कन खुल गया तो मैंने दोबारा लगा दिया है और सारे में हम इस तरह से ढक्कन लगा देंगे। और ये देखिए कुल्फ़ी हमारी सेट हो गई है बिल्कुल अच्छे से।
बहुत अच्छे से ये जम गई है। तो चलिए मैं इसे निकाल लेती हूँ। कुल्फ़ी निकालने के लिए हमने एक बाउल में पानी लिया है और कुल्फ़ी मोल्ड को हम इस तरह से घुमा देंगे थोड़ी देर के लिए, एक दो सेकंड के लिए। उसके बाद इसे हथेलियों पे इस तरह से रब करेंगे। हथेलियों की गर्माहट से कुल्फ़ी हमारी आसानी से निकल जाएगी। एक दो सेकेंड इसे इस तरह से रब करेंगे और देखिएगा ये कुल्फ़ी हमारी बहुत अच्छे से निकल जाएगी। बहुत ही स्मूथ हमारी कुल्फ़ी बन के तैयार हुई है। और ये देखिए, तो थोड़े से हमने इसमें जो ड्राई फ्रूट डाले थे थोड़े से उनके दाने दिख रहे हैं और इस तरह से ये कुल्फ़ी हमारी बन के रेडी होगी। इसी तरह सारी कुल्फ़ी को हम निकाल के और इस तरह से हम प्लेट में रखते जाएंगे। बहुत ही अच्छी टेस्टी वाली कुल्फ़ी बन के तैयार हुई है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको फ्रेंड हमारी रेसिपी अच्छी लगी तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। आपके प्यारे प्यारे कमेंट पढ़ने हमें बहुत पसंद आते हैं और अच्छे लगते हैं। और इस तरह से कुल्फ़ी बनाइए, बड़े हो बच्चे हो सभी को खिलाइए, बहुत पसंद आएगा। बहुत ही स्मूथ, बहुत ही टेस्टी सी ये कुल्फ़ी बन के तैयार हुई है। कुल्फ़ी के ऊपर थोड़े से हम पिस्ते की कतरन से इसकी गार्निशिंग कर देते हैं और ये हमारी टेस्टी वाली बिल्कुल मार्केट स्टाइल कुल्फ़ी बन के तैयार हो गई है। कुल्फ़ी बनाना बहुत ही इजी है, बस हमें कुछ बातों के ध्यान देनी होती है। और थोड़े से मैंने डब्बे में भी इसे जमा लिया था और इसे भी थोड़े से ड्राई फ्रूट से गार्निशिंग कर देते हैं। और मैं आपको कट करके दिखा रही कि कुल्फ़ी कितनी अच्छी बन के तैयार हुई है। बहुत ही स्मूथ बनी है, खाने में तो लाजवाब इसका स्वाद है। आप जब तक बनाएंगे नहीं तब तक आपको पता नहीं चलेगा कि इसका स्वाद कितना अच्छा है। एक बार मेरे कहने पर आप ज़रूर बनाइए और इसे एंजॉय कीजिए, बहुत ही टेस्टी लगेगी आपको। मार्केट से भी बेस्ट कुल्फ़ी आप घर पे जमा सकते हैं और एंजॉय कर सकते हैं। और गर्मी के लिए तो सबसे बेस्ट है कुल्फ़ी। ठंडी ठंडी कुल्फ़ी खाइए, एंजॉय कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।